Hello friend, welcome to my channel Shiv Shankar chef channel में आपका स्वागत है। चलिए आज हम बनाते हैं घर पे बहुत ही आसान तरीका रेस्टोरेंट का जैसा coconut chutney, है ना। तो चलिए देखते हैं, वीडियो को लेट नहीं करते हुए फटाफट रेसिपी। साथ में हमने कुछ कोकोनट, एक कोकोनट का ग्रेट किया हुआ लिया हूँ और साथ में ग्रीन चिली, वाइट सॉल्ट और साथ में हम लिए हैं थोड़ा सा रोस्टेड चना दाल, जिंजर, करी लीव्स और कोरिएंडर लीफ और साथ में हमने तड़का बनाया है जैसे कि मास सरसों का और साथ में हम लिए हैं इसमें ड्राई चिली रेड और थोड़ा सा उसमें उड़द का जो दाल होता है वो हमने लिए हैं तड़का बनाने के लिए। और ये देखिए मैं एक ग्राइंडर में सबसे पहले ग्रेट किया हुआ जो आपका कोकोनट है उसका ऊपर का जो काला वाला छिलका होता है वो प्लीज़ हटा ले, तो उसका चटनी जो है बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। और ये देखिए साथ में हमने जिंजर और करी पत्ता ऐड कर लिए। करी पत्ता आप लोग सोचते होंगे ये कच्चा क्यों डाल रहा है चटनी में, लेकिन आप एक बार डाल के खा के देखिए, आपको मैं उम्मीद करता हूँ जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा, प्लीज़। और साथ में आप ऐड करें रोस्टेड चना दाल और थोड़ा सा कोरिएंडर का लीव्स, है ना। और इसमें आप एक या दो पीस ग्रीन चिली भी ऐड कर सकते हैं, आप अपना क्वांटिटी के हिसाब से, मतलब मात्रा आप किस मात्रा से आप बनाते हैं चटनी उस हिसाब से। और थोड़ा इसमें फ्रेश पानी आप ऐड कर लें। अब जो है इसको मिक्सर ग्राइंडर पे हम इसको ग्राइंड कर लेंगे बहुत ही आसान तरीका से। तो आपको चटनी में क्या-क्या ऐड करना है आप लोगों ने देख लिया और साथ में नमक डाल के एक बार ग्राइंडिंग ज़रूर कर लीजिएगा। उसका बाद जो नमक जो है ऑटोमेटिक बहुत अच्छा तरीका से मिक्स हो जाता है। तो ये देखिए चटनी मेरा बनके तैयार है। अब मैं गेस्ट के सामने कैसे सर्विंग करूँगा वो आपको इस बाउल में डाल के मैं दिखा रहा हूँ, मतलब सजाना कैसे है, डेकोरेट कैसे करना है। तो इसका ऊपर हमने जो आपको तड़का जो दिखलाए थे मास्टर सरसों का और साथ में ड्राई चिली और कुछ दाल का, उड़द दाल का, वो हम तड़का लगाए हुए हैं। और आप लोग तो जानते ही होंगे, अगर इडली डोसा सांभर बनाना जानते हैं, अगर घर पे खाना जानते हैं तो coconut chutney भी कैसे बनाएं आज आप लोग shivshankarchef चैनल के माध्यम से देख लीजिए और घर पे अच्छा तरीका से बनाइए। और मैं उम्मीद करता हूँ जो आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा, तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए और लाइक ज़रूर कीजिए।